हेलो फ्रेंड्स, हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आशाकर्टी मच्चे होंगे, सस्त होंगे और मस्त होंगे यह देखिए मेरा पूजा का देश्यक सुबा की पूजा हो चुकी है और सिक्स अकलॉक के करीब है और रोशनी हो जोई है बैंगलूर में अब भी तो ओड़ा लेट हो रही है सुबख सिक्स ओक्लॉक के करीब हो रही है यह देखिए दीपतान मेरे तरवाचे के उपर यहां हवा बहुत चल रही है इसलिए मैंने तुर्सी का दीपक यहां ही रखा है क्योंकि बहुत हवा चलत है क्योंकि यह देखिए दीपतान करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है तो यह रही मेरे तुल्सी की पूजा और यह अकाश दीपतान दिया है तुर्सी को दिपक जलाया है बहुत मुश्किलें से जगा है थोड़ा आपको ने जारा दिखा देती हूं सुबा का देखिए बहुत बड़ा एक खेत है, जहां प्लाट कट हो रहे हैं, पारक बनेगा, यह देखिए, इदर पीछे घर है, और यह सुबा का टाइम, उदर से सामने से सूरज निकलता है, यह देखिए, मेरी तुलसी माता, तुलसी माता को दीपक डाला है मैंने, अकाश दीपदान दिया है, और यह तुलसी को दीपदान दिया है, मैंने सुबाई उटकर दिया है, पांच मजे के करीब मैं दीपक जगा देती हूँ, क्योंकि दीपदान का जो महत्तव है, वो अंधेरे में ही है, देकि बहुत पेड़ थे पहले नारियल के प्लाट कट होने की वज़े से सब पेड़ कट हो गए, यह बिएक दोई पेड़ बचे है, देखिए सुबा का नजारा, थोड़ी सी फोग पड़ी है और कितनी धंडी आवा चल रहे है, यह सुबा का नजारा है, देखिए चीडियों की छोडी सी फोक पॱ्यगीएए लेकिए देखिए मेरा विखे बुजगया इतनी हावा चली एक जगह हैं नीचे और एक बुजगया है क्या करेदी पतान देने को भूत ही मुश्किल होती है यहां पे कृट् wszyscy हावा चलती है यह देखिए है मेरा में दोर यहां पे थोड़ा हम नेगी डाला है जाली का दरवाज़ा तो बुली रुक्षाती है नहीं तो यहां भी बुरी मुश्कल से जलता है उमीद करते हूं आपको मेरा सुबा का बुडियो अच्छा लगा होगा झाला है